हलो एब्रीवान नमस्कार आदाव सच्छी काल मैं हूं डॉक्टर परमजीत आप देख रहे हैं डॉक्टर एजुकेशन दोस्तों बोन में दर्ध हडियों में दर्ध पीठ में दर्ध फटीग कमजोरी मसल क्रैम जादातर लोगों को आज की डेट में यह सारे सिम्टम्स होते रहते हैं और इसका एक बहुत बड़ा कारण है जो है वाइटमिन D3 की डेफिशिंची जो सालों में बनती हैं दूप का एक्सकोजर अब रह नहीं गया रह भी गया है तो बहुत ज्यादा हमफुल दूप आ गई है तो उस चीज़ को आपको ठीक करना पड़ेगा बिफोर इस तो लेट तो नहीं अगर कोई एक्शन लेते हैं आप तो स्लोली स्लोली आपकी हडियां कमजोर होने लगती है आपकी हडियां खोखली होने लगती है होलो हो जाती है आपकी प्रीड की हड़ी टेड़ी होने लगती है आपको हडियों कमजोर होके ऑस्टियों पोरोसिस ह हो जाता है और इसके वजए से एक उमर के बाद हो सकता है कि आप बेड रिड़न हो जाओ उठना पाओ इसलिए आपके कोई बड़े मेजर फ्रैक्टर हो जाए तो इसलिए इस वेरी वेरी को ओवर करें और साथ ही उसकी डेफिशेंसी आने ना दे यहां पर जो है यह स्ट्रेंट माइल्ड लेवल की दी गई है दो हजार आई डिस इस वेरी एक दिन में एक लेने के लिए सफिशेंट है एक दिन में एक अगर आप लेते हैं तो आपके जो मेंटेनेंस डोसेस में काम करेगा और इसके साथ इसके अंदर परदर ओमेगा-3 ओमेगा-6 के साथ इन्रिच किया गया तो फिर यह जो एक चीज है एक डेफिशेंशी प्रिवेंशन और डेफिकेंशी करेक्शन दोनों में काम आ सकता है अपने वाइटमेंट-D3 को सही रखने के लिए तू बेसिक वाइटमेंट-D3 चूज करें और रोज़ाना खाएं टेक कैर